नमस्कार, मेरा नाम है नीरज पंचोली, आप देख रहे हैं NAZAR TODAY। NAZAR TODAY पर हम आपको लगातार दिन भर में होने वाली खबरें और पिछली जो सुर्खियां हैं उनसे रूबरू कराने का काम करते हैं। हाल फिलहाल में एक तस्वीर कल आप सभी लोगों ने देखी होगी, जिसमें एक तरफ ममता बनर्जी बैठी है तो उनके दोनों ही तरफ, एक तरफ बिहार के मुख्यमंत्री तो दूसरी तरफ बिहार के उप मुख्यमंत्री बैठे हुए हैं। और जब यह खबर शाम, जब इसका रूप शाम का होता है तो वह तस्वीर बदल जाती है। तस्वीर में ममता बनर्जी की जगह होते हैं akhilesh yadav और वही उनके बगल में बिहार के मुख्यमंत्री और दूसरे बगल में बिहार के उप मुख्यमंत्री। यह सिर्फ एक तस्वीर नहीं है। पिछली बार भी जब कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे एवं राहुल गांधी से बिहार के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री ने मुलाकात की थी, तब उन्होंने यही कहा था कि एक विचार, एक साझा कार्यक्रम के तहत हम सभी पार्टियों, सभी नेताओं को एक मंच पर लाने का काम करेंगे। परंतु क्या ये मंच उस तरीके का एक सपोर्ट सिस्टम दे पाएगा जो मोदी जैसी एक आक्रामक छवि और भारतीय जनता पार्टी जैसे एक विशाल संगठन को क्या ये लोग चुनौती दे पाएंगे? इसका हाल ही में ताज़ा उदाहरण अगर देखने को मिल सकता है तो वह कर्नाटक देखने को मिल सकता है। कर्नाटक चुनाव इसलिए भी अहम है क्योंकि कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे का वह गृह क्षेत्र है। और जब गृह क्षेत्र की बात आती है तो आपको याद आता होगा हिमाचल प्रदेश का चुनाव, जहां जगत प्रकाश नड्डा, जेपी नड्डा, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष का गृह राज्य, जहां बीजेपी को अभी मुंह की खानी पड़ी है। परंतु इसको लेकर जब मीडिया ने मल्लिकार्जुन खड़गे से सवाल किया कि क्या इस बार करो या मरो की स्थिति में है कर्नाटक कांग्रेस, तब उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि हम सिर्फ करो की स्थिति में हैं, मरो की स्थिति में तो ना हम पहले कभी थे, ना ही कभी ऐसी स्थिति हम उत्पन्न होने देंगे। परंतु अगर कर्नाटक की बात की जाए, इसमें भारतीय जनता पार्टी की बात की जाए, तो अभी फ़िलहाल भारतीय जनता पार्टी के खेमे में थोड़ी उछल कूद मची हुई है। यह खबर आप लोगों ने पहले ही देखी होगी, चाहे पूर्व मुख्यमंत्री जगदीश शेट्टार हो या फिर भारतीय जनता पार्टी के कई विधायक और कई मंत्री कांग्रेस का दामन थाम चुके हैं। इसका सबसे बड़ा कारण जो देखने को मिला है वो ये है कि इस बार कर्नाटक में कांग्रेस चुनाव की जो पूरी कमान है वह डी के शिवकुमार ने संभाल रखी है। और इस तरीके से अगर देखा जाए तो कर्नाटक के जो लोकल लोग हैं, कर्नाटक के जो निवासी हैं, जब उनसे इसको लेकर प्रश्न पूछा जाता है, सवाल किया जाता है, तो वो यही कहते हैं कि इस बार कांग्रेस पूरे आक्रामक तरीके से कर्नाटक में चुनाव लड़ रही है।
परंतु एक तर्क वह यह भी देते हैं कि पिछली बार जो चुनाव परिणाम रहा था कि किसी को भी पूर्ण बहुमत नहीं मिला था, ऐसे में अगर स्थिति वापस वैसी विकट स्थिति उत्पन्न होती है तो क्या जेडीएस कांग्रेस वापस साथ आएंगे? और अगर वापस साथ आएंगे तो क्या वो गठबंधन पूरे पाँच साल चलेगा? क्योंकि जिस तरीके से बी एस येदियुरप्पा को कुर्सी छोड़नी पड़ी थी और उसके बाद कर्नाटक में जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी को लगातार क्राइसिस मैनेज करने के लिए दिल्ली दखल देना पड़ता था, इसी तरीके से कर्नाटक का चुनाव अहम होता जाता है। और अगर कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी अगर मुंह की खाती है तो कहीं ना कहीं कांग्रेस के लिए ये एक उत्साह का काम होगा, ऊर्जा संचार का काम होगा। और इसी साल के अंत में राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, जिन्हें अगर कहा जाए हिंदी पट्टी के राज्य, इन तीनों में ही चुनाव होने वाले हैं। राजस्थान जहां की ये परिपाटी है, जहां का ये रिवाज है कि पाँच साल बाद कोई भी सरकार वहां दूसरी बार नहीं चुनी जाती। इसी को लेकर भी गहलोत पूरी तरीके से रणनीतिक तरीके से तैयार भी हैं, परंतु उनके एक प्रतिद्वंदी हमेशा उनको घेरे रखते हैं, उनका नाम है सचिन पायलट। और यही बात अगर हम मध्य प्रदेश में देखें तो मध्य प्रदेश में भी स्थिति कांग्रेस के पक्ष में नज़र आ रही है, क्योंकि वहाँ फिलहाल मध्य प्रदेश कांग्रेस इकाई की पूरी कमान कमलनाथ ने संभाल रखी है। और कमलनाथ ने अभी पिछले दिनों मीडिया से चर्चा करते हुए ये दावा भी किया था कि मध्य प्रदेश का भविष्य सुरक्षित हाथों में है और हम पूर्ण बहुमत के साथ मध्य प्रदेश में सरकार बनाने जा रहे हैं। लेकिन वहीं मध्य प्रदेश के अगर भाजपा इकाई पर नज़र डालें तो शिवराज सिंह चौहान अपने आप को असहज महसूस करते हैं। इसका सबसे बड़ा कारण गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा, वी डी शर्मा और कई ऐसे प्रदेश के नेता हैं जिनको शिवराज अपने आसपास आता देख एक तरह से सब कपा उठते हैं। अब बात कर लेते हैं छत्तीसगढ़ की, जहां एक तरह से कहा जाए तो 2018 में कांग्रेस को सबसे क्लीन स्वीप, सबसे क्लियर मेजोरिटी अगर जहां मिली थी वह राज्य था छत्तीसगढ़। भूपेश बघेल ने पाँच साल सरकार चलाई, परंतु संगठन में भी अंदरूनी तौर पर टी एस सिंहदेव हो या फिर ताम्रध्वज साहू, कहीं ना कहीं भूपेश बघेल के लिए कांटे बनने का काम करते हैं। परंतु इस सभी को लेकर जब मीडिया उनसे प्रश्न करती है तो भूपेश बघेल का कहना सिर्फ इतना रहता है कि काका अभी जिंदा है। और वहीं भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो छत्तीसगढ़ इकाई में अभी तक पहली पात के नेता, जिसमें पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंह और कई ऐसे नेता हैं जो पहली पात में आते हैं, जब उनसे इसको लेकर प्रश्न किया गया तो वहाँ के वरिष्ठ विश्लेषक उनके जवाब को कुछ इस तरीके से लेते हैं कि पहली पात के नेता तो अभी तक नेता ही हैं, परंतु इन्होंने सेकंड स्टेट लीडरशिप अभी तक तैयार नहीं की। इसको लेकर क्या होगा यह तो आने वाला समय ही बताएगा, परंतु जिस तरीके से 2023 को सेमीफाइनल कहा जाता है 2024 के लिए, तो क्या 2023 के इन राज्यों के जो परिणाम हैं वो कांग्रेस को एक तरह से ऊर्जा और उत्साह से भरेंगे, या फिर जिस तरीके से 2019 में राष्ट्रवाद की एक लहर ने कांग्रेस पार्टी हो या फिर अन्य दल, सभी के प्रत्याशियों को उस समय मुंह की खानी पड़ी थी, तो क्या वास्तव में इन राज्यों के परिणाम कांग्रेस के लिए एक तरह से अगर कहा जाए तो शुभ समाचार होंगे, या फिर विपक्ष के अगुवा बन रहे नीतीश कुमार 2024 में मोदी जैसे प्रभावशाली व्यक्तित्व की छवि वाले इंसान को चुनौती दे पाएंगे? यह देखना काफ़ी दिलचस्प होगा। परंतु हम आप लोगों से इस समय सिर्फ इतना कहना चाहेंगे कि जिस तरीके से इस देश में लगातार राजनीतिक माहौल हो, सामाजिक माहौल हो या फिर किसी भी अन्य तरीके का जो माहौल हो, वो लगातार बदलता जा रहा है, परंतु फिर भी यह देखना दिलचस्प होगा कि 2024 की लड़ाई में आखिर विजेता कौन बनता है। इसी तरह की तमाम सूचनाओं, तमाम जानकारियों के लिए देखते रहिए नज़र टुडे। शुक्रिया।